जैसा कि आप सब जानते हैं दिल्ली में एक जल संकट की स्थिती बनाई है क्योंकि हर्याना सरकार ने दिल्ली के हग का 120 MGD पानी रोक लिया उसके बाद दिल्ली सरकार दिल्ली जलबोर लगातार संगर्श करती रही मेनत करती रही लोगों के घरों में पानी पहुंचाने का हरसंबव प्रयास किया और हर्याना सरकार पे दबाव बनाने की कोशिश करी हमने हर्याना सरकार से कई राउंड्स बात करी यहां तक कि सुप् याचिका भी दायर करें। याचिका दायर करने के कुछी समय बाद हर्याना सरकार ने मुझे बताते हुए बेहत खुशी है। 16,000 क्यूसक पानी दिल्ली की ओर छोड़ दिया है। हमारे हक का पानी दिल्ली वालों के अधिकार का पानी दिल्ली वालों के भग का पानी हमारा legitimate water share जो हर्याना ने रोक रखा था वो हर्याना ने दिल्ली सरकार द्वारा सुप्रीम कोट में याचिका दायर करने के बाद जादू 16,000 क्यूसक पानी हतनी कुंट पे हर्याना सरकार ने छोड़ दिया है और अब वो अगले तीन से चार दिन में दिल्ली पहुंच जाएगा। उसके बाद दिल्ली के अंदर जो ये जल संकट है ये समाप्त होगा और लोगों की घरों में साफ पीने का पानी आप सब जानते हैं कि दिल्ली एक लैंड लॉक शहर है दिल्ली सदैव से पडोसी राज्यों पर अपनी वाटर सप्लाई के लिए डिपेंडेंट रहता है। उत्तरप्रदेश से गंगा नधी के माध्यम से हमें पानी आता है। अन्य राज्यों पर सदैव से निर्भर रहन दिल्ली आज अपने हक की लड़ाई लड़ते लड़ते सफल हुई है मैं दिल्ली वालों को बहुत-बहुत बढ़ाई देना चाहता हूं कि आपके संघर्ष के चलते आपकी मेहनत के चलते आज हर्याना सरकार मजबूर हो गई दिल्ली को उसके हक का पानी देने के लिए और हर इससे एक बार जो समस्या जो परिशानी का सामना दिल्ली वालों को करना पड़ा उसके लिए खेदव्यक्त करता हूं आपको सलाम करता हूं और आपके संघर्ष को सलाम करता हूं जिसकी वज़ा से आज हर्याना सरकार मजबूर हुई है सोला हजार क्यूसक पानी आपको देने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करने के बाद हर्याना सरकार ने ये पानी दिल्ली के हक का दिल्ली के अधिकार का पानी छोड़ा है और अगले तीन दिन में ये सोला हजार क्यूसक पानी जो हतनी कुंट से चला है जहां